आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा, दिसंबर में Circular आया और उस Circular पे हाई कोर्ट ने जजमेंट दे दी 6 जनवरी को। ठीक है, बात कर रहे हैं जो अभी रिसेंट हाई कोर्ट की जजमेंट आई है जनवरी में, ठीक है, कर्नाटका बेंगलोर हाई कोर्ट से। जजमेंट किस केस में है? विप्रो लिमिटेड के केस में। और इन्होंने जो जजमेंट दी है, इन्होंने दी है जो हमारा Circular आया था, Circular नंबर 183। वो Circular नंबर 183 आया कब था सर? वो Circular आया था 27 दिसंबर को। यह Circular आपने अच्छे से पढ़ लिया होगा। अगर आपको अभी तक ये Circular और ये जजमेंट जो आई है जनवरी की अभी तक नहीं मिली है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करके ये ले सकते हैं और इस जजमेंट को पढ़ सकते हैं। जजमेंट क्या है बताता हूँ। जजमेंट में ऑर्डर दिया है, ठीक है, हाई कोर्ट ने ऑर्डर दिया है कि भाई ये जो Circular है बहुत अच्छा Circular है और इस Circular को तुम सिर्फ 17 18 और 18 19 पर ही Applicable क्यों कर रहे हो? Circular में लिखा है कि भाई 17 18 और 18 19 पे Applicable होगा, हम 19 20 की बात नहीं करेंगे। उन्होंने हाई कोर्ट ने क्या बोला कि भाई जब ये Circular 17 18 में लग सकता है, 18 19 में लग सकता है, और अगर ठीक है ये बोनाफाइड केस है तो भाई 19 20 पे भी लगाओ ना इस Circular को, इसमें दिक्कत क्या हो गई? गवर्नमेंट क्यों कंफ्यूज कर रही है? तो हाई कोर्ट ने अपनी इस जजमेंट में ऑर्डर पास करके क्या बोला है डिपार्टमेंट को कि भाई इस Circular को आप 19 20 पर भी लगाओ। यहाँ पर लिखा हुआ है कि आप नेसेसरी एक्शन लो और इस Circular को इन पे बाइंडिंग करो। अब मुद्दा क्या था जरा ये समझ लो। मुद्दा ये था कि यहाँ पर, ठीक है ना, विप्रो जो था, ठीक है, विप्रो जो था उसकी जीएसटीआर 1 में कुछ गड़बड़ी हो गई। उसने जो अपनी जीएसटीआर 1 फाइल करी, ठीक है ना, उसमें किसी पार्टी के नाम पर बिल चढ़ाने थे, किसी दूसरी पार्टी के नाम पर बिल चढ़ गए। अब जिस पार्टी के नाम पर बिल चढ़ाने थे उस पर नहीं चढ़े तो उसे ITC नहीं मिला। जब ITC नहीं मिला 17 18 18 19 19 20 में, ठीक है ना, तो विप्रो ने बोला कि भाई मेरे को मेरी जीएसटीआर 1 चेंज करने दो, मेरे को रामलाल के नाम पर चढ़ाने थे, मैंने रामलाल की जगह श्यामलाल पर चढ़ा दिए और जीएसटीआर 1 अमेंड करने का टाइम भी निकल गया। ये तो एक रिवेन्यू न्यूट्रल केस है, इसमें तो रिवेन्यू का कोई नुकसान ही नहीं हो रहा। आप जो मेरा व्यक्ति है जिसे मेरे को सही ITC देना है तो आप उसे देने दो, ठीक है ना। डिपार्टमेंट ने कहा ऐसा नहीं होता, हम तो नहीं मानते, ठीक है। फिर विप्रो ने क्या बोला, भाई Circular आया है तुम्हारा, Circular 17 18 18 19 के लिए आया है, Circular में लिखा हुआ है ये कि भाई 17 18 18 19 के केस में अगर किसी पार्टी को ITC नहीं मिल रहा है सप्लायर की गलती की वजह से तो उसे ITC दो।
लेकिन ये वाला Circular सिर्फ सत्रह अट्ठारह अट्ठारह उन्नीस था। डिपार्टमेंट कहता है जी हम तो सत्रह अट्ठारह अट्ठारह उन्नीस की बात करेंगे, हम तो उन्नीस बीस की बात नहीं करेंगे। तो विप्रो वाले चले गए भाई हाई कोर्ट में और उन्होंने बोला साहब जब ये सत्रह अट्ठारह अट्ठारह उन्नीस पर लग रहा है Circular तो इसे उन्नीस बीस पर क्यों ना लगाया जाए। तो हाई कोर्ट ने बोला हाँ भाई बिल्कुल ठीक कह रहे हो। हाई कोर्ट ने बोला कि हाँ भाई बिल्कुल ठीक कह रहे हो, जब सारे तुम्हारे केस सेम हैं तो इसे सत्रह अट्ठारह अट्ठारह उन्नीस के साथ साथ उन्नीस बीस पर भी लगाया जाए। तो ये हाई कोर्ट की बहुत अच्छी जजमेंट आई है। तो अगर आपको उन्नीस बीस के केस में ऐसा कोई इशू आता है तो आप इस जजमेंट को रेफर कर सकते हैं, पूरे फैक्ट्स को इस जजमेंट से पढ़ सकते हैं। इसका नटशेल में यही बात है। ये एक रिट डाली गई थी, ठीक है, कर्नाटका बेंगलोर हाई कोर्ट में, उस रिट को असेसी के फेवर में इन्होंने दिया है। क्या बोला है, GST पोर्टल को ऑर्डर दिया है टू रेक्टिफाई फॉर्म, क्योंकि जीएसटीआर वन क्या है, एक तरीके से फॉर्म ही है, रिटर्न तो है नहीं। To rectify form GSTR one uploaded between सत्रह अट्ठारह अट्ठारह उन्नीस with respect to those invoice issue to the recipient so as to enable the recipient to take credit of the tax period by the petitioner. कि भाई जो रिसिपेंट को ITC नहीं मिल रहा, बहुत लोग उसकी पेमेंट रोक कर बैठे हुए हैं, भाई मैंने सेल कर दिया, मैं कह रहा हूँ भाई पेमेंट तो, वो कह रहा है मेरे टू ए में नहीं आ रहा, तुमने गलत चढ़ाया, मैं पेमेंट ही नहीं दे रहा तुम्हारी। तो उस तरह के डिस्प्यूट्स को ख़त्म करने के लिए इन्होंने बोला है कि नहीं भाई आप इनकी G S T R one में चेंजेज कराओ या सामने वाले को ITC दो, मना मत करो। Circular भी ये कहता है, और ये सत्रह अट्ठारह के साथ साथ, ठीक है, अट्ठारह उन्नीस के साथ साथ ये बीस इक्कीस के ऊपर भी लगाओ। तो आपको ये वो पूरा क्लियर हो गया होगा। इन्होंने इस Circular को ही रेफर करा है अपने इस ऑर्डर में, ठीक है ना। और इन्होंने बोला है कि जहां पर बिल्कुल, ठीक है ना, कोई, ठीक है ना, गलत इंटेंशन नहीं है, कोई मालाफाइड इंटेंशन नहीं है, बोनाफाइड इंटेंशन है, तो वहां पर इस Circular का बेनिफिट मिलना चाहिए, ठीक है ना। तो यहाँ पर would be entitled to the benefit of the direction issued in the said circular with regard to the error committed in the invoice and the relevant form of both the petitioner, ठीक है ना, and the respondent and such case. किसे किसे बेनिफिट मिलना चाहिए? जो सप्लायर है जिसने गलत डाल दिया उसे, और जिसके टू ए में ITC नहीं आ रहा उसे, दोनों को इसका बेनिफिट मिलना चाहिए। जिसके में गलत चला गया उससे तो वापस ले लो, वो तो क्लेम करेगा ही नहीं, और जिसके में नहीं गया तो उसे भी इसका बेनिफिट मिलना चाहिए। तो ये इस Circular के अंदर बोला गया, इस हाई कोर्ट की जजमेंट ने बोला। तो आप एक बार इस हाई कोर्ट की जजमेंट को अच्छे से पढ़ें और अपने आप को अपडेट करें। और हम इस हाई कोर्ट की जजमेंट को, जो हमारी मैगजीन आएगी अब फरवरी एडिशन, बजट एडिशन, तो उसमें भी कवर करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर लिखा हुआ है इन्होंने कि their transaction for the year सत्रह अट्ठारह अट्ठारह उन्नीस उन्नीस बीस, it is also necessary state the through the circular refer only to year सत्रह अट्ठारह अट्ठारह उन्नीस, कि Circular में सत्रह अट्ठारह अट्ठारह उन्नीस था, Since there are identical error, लेकिन वो एरर क्या आइडेंटिकल एरर है, committed by the petitioner not only in respect of 17 18 18 19 but also in the relation of 19 20 also. I am the view that by adopting a justice oriented approach, high court क्या कह रहा है कि भाई आप एक जस्टिस ओरिएंटेड अप्रोच अपनाओ, the petitioner would be entitled to benefit of the circular for 19 20 also. कि जब आप जस्टिस ही देना चाह रहे हो तो 17 18 18 19 के लिए क्यों दे, साथ में 19 20 के लिए भी दो ना भाई। तो हमने इस Circular को अपनी इस मैगजीन में डिस्कस करा है अपनी जनवरी में। अगर किसी ने अभी तक, ठीक है, हमारी मैगजीन नहीं ली है तो आप उसे सब्सक्राइब कर लो। और हाँ भाई, कल हमारा सेशन है जोहो पर, तो अगर आप लोग भी जोहो सीखना चाहते हैं तो इस सेशन को ज्वाइन कर लेना। और हमारे हर महीने दो दो तीन तीन सेशन हो रहे हैं, जैसे कि अभी हम जिम कॉर्बेट भी लेकर जा रहे हैं, वहाँ पर हम पूरा सेशन लेंगे, ठीक है नहीं, कैसे अपनी प्रैक्टिस को बढ़ाया जाए, कैसे अपनी इनकम को बढ़ाया जाए, कैसे ब्रांडिंग की जाए, कैसे सोशल मीडिया का यूज़ किया जाए। तो अगर आप हमारे साथ इस सेशन में चलना चाहते हैं, हमें वहाँ पर ज्वाइन करना चाहते हैं, तो आप हमारी टीम से कनेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर क्लोज करते हैं। कमेंट बॉक्स में हमें बताना आपको ये वीडियो कैसी लगी, और ये जो हम डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स पर वेबिनार कर रहे हैं, पूरे साल में 40-50 वेबिनार कर रहे हैं, और इसकी एनुअल मेंबरशिप देकर ये आइडिया आपको कैसा लगा, और जो हम जगह जगह पर जाकर रेजिडेंशियल प्रोग्राम कर रहे हैं वहाँ पर आपको नॉलेज दे रहे हैं, ठीक है। तो हम जिम कॉर्बेट जा रहे हैं तो आसपास का अगर कोई वहाँ पे हमसे मिलना चाहे तो वो मिल भी सकता है। तो ये आए वाला आइडिया आपको कैसा लगा, और आप कहाँ कहाँ पर इस तरह के सेशन चाहते हैं, किस किस टॉपिक पर सेशंस चाहते हैं, इसके बारे में भी हमारा मार्गदर्शन करें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ। Thank you for watching.